प्रीवियस वीडियो में आपने रेंज के बारे में पढ़ा और आप किसी भी गिवन डेटा के लिए रेंज फाइंड करना सीख चुके हैं। साथ में आपने ये भी सीखा कि रेंज के साथ प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि जो रेंज है वो एक्सट्रीम वैल्यूज पर ही डिपेंड करता है। अब इसका सॉल्यूशन ये है कि रेंज की जगह हम Mean Deviation फाइंड करें। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि Mean Deviation होता क्या है। इससे पहले हम एक एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें हमें एक क्लास के फाइव स्टूडेंट्स के मैथ्स के टेस्ट का स्कोर हमें गिवन है। अब यदि हम इस स्कोर का मीन फाइंड करें तो इसका मीन आएगा ट्वेल्व। एंड अब आगे हम इस मीन से प्रत्येक डेटा का डेविएशन फाइंड करेंगे। डेविएशन यानी कि डी। सो हम यहाँ से कह सकते हैं कि डी आई हो जाएगा X I minus X bar, जहाँ एक्स बार है मीन, एक्स आई डेटा को रिप्रेजेंट करता है एंड डी आई उस डेटा एंड मीन के डेविएशन को रिप्रेजेंट करता है। तो अब हम गिवन डेटा यानी कि एक्स आई को टेबुलर फॉर्म में कुछ इस तरह से लिख सकते हैं एंड हमें इसका मीन से डेविएशन फाइंड करना है, यानी कि हमें डी आई फाइंड करना है जो कि होगा X I minus X bar. तो सबसे पहले हम यदि सिक्स के लिए देखें तो मीन है हमारा ट्वेल्व, जिससे डेविएशन हो जाएगा माइनस सिक्स। इसी तरह यदि हम टेन के लिए देखें तो इसका मीन के साथ डेविएशन होगा माइनस टू। इसी तरह हम रिमेनिंग सभी वैल्यूज का मीन से डेविएशन फाइंड कर सकते हैं जो कि कुछ इस तरह का होगा। अब यदि हम इन डेविएशंस का मीन फाइंड करें, यानी कि हम मीन ऑफ डेविएशंस फाइंड करें, तो मीन होता क्या है? Sum of deviations upon number of observations. तो हमें डेविएशंस का मीन फाइंड करने के लिए सबसे पहले डेविएशंस का सम चाहिए एंड अब हम इन डेविएशंस का सम फाइंड करते हैं। यहाँ जो ये सिंबल है वो समेशन को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि उस पूरे डेटा का सम क्या होगा। तो यहाँ से जब हम इसका सम निकालेंगे तो वह हमें जीरो के इक्वल मिलेगा। अब सिंस सम ऑफ डेविएशंस हमें जीरो मिला है, इसलिए जो मीन ऑफ डेविएशंस है वह भी जीरो के इक्वल मिलेगा। अब यह ध्यान रखने वाली बात यह है कि ऐसा नहीं है कि केवल इसी डेटा के लिए मीन ऑफ डेविएशंस जीरो आया है। आप किसी भी डेटा के लिए देखोगे तो मीन ऑफ डेविएशंस हमेशा जीरो आएगा। अब सिंस यह हमेशा ही जीरो आएगा इसलिए इसका कोई भी यूज नहीं है। तो फिर इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन जानने से पहले हम ये देखते हैं कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है। सो प्रॉब्लम डेविएशन के साथ ये है कि कुछ वैल्यूज नेगेटिव होती है एंड कुछ वैल्यूज पॉजिटिव होती हैं, जिससे होता क्या है कि वैल्यूज आपस में कैंसिल आउट हो जाती है और हमें फाइनली जीरो मिलता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन ये है कि जो भी नेगेटिव वैल्यूज हैं उन्हें हम पॉजिटिव बना दें। अब वो पॉजिटिव कैसे बना सकते हैं? या तो हम उनका मॉड लें, दूसरा ऑप्शन ये है कि हम उनका स्क्वायर कर दें।
यदि हम उसका मॉड लेके क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे तो यह मेथड कहलाएगा Mean Deviation. एंड यदि हम उनका स्क्वायर करके और क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे तो यह मेथड होगा स्टैंडर्ड डेविएशन। Mean Deviation के बारे में हम इसी टॉपिक में पढ़ेंगे एंड स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में हम आगे टॉपिक्स में पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम Mean Deviation फाइंड करते हैं, जिसमें कि हम डेविएशन की एब्सोल्यूट वैल्यूज यूज करेंगे। सो Mean Deviation का फॉर्मूला हो जाएगा sum of absolute values of deviations upon number of observations. तो अब हम सबसे पहले जो डेविएशन हमें मिला है उसकी एब्सोल्यूट वैल्यूज निकालने की कोशिश करते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार की होंगी। अब हमें इन एब्सोल्यूट वैल्यूज का सम चाहिए, तो इनका सम हमें मिलेगा 16। तो अब Mean Deviation की बात करें तो उसका जब हम ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 16 अपॉन 5, जिसे कि सॉल्व करने पर हम कह सकते हैं कि Mean Deviation आया है 3.2। आई होप आप सभी को यह समझ में आ गया होगा कि Mean Deviation क्या होता है एंड इसे हम कैसे फाइंड करते हैं। अब Mean Deviation के बारे में हम कुछ और पॉइंट्स देख लेते हैं कि जो Mean Deviation है वह बेसिकली एब्सोल्यूट वैल्यूज का डेविएशन होता है। उसमें हम बेसिकली डेविएशन की एब्सोल्यूट वैल्यूज यूज करते हैं। अब Mean Deviation को हम कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं कि एम डी एंड ब्रैकेट में ए। जो ये ए है वह बेसिकली किसी भी सेंट्रल वैल्यू को बताता है and M D of A इसका मतलब होता है mean deviation about central value A. अब यदि हम इसके फॉर्मूले की बात करें तो Mean Deviation का फॉर्मूला हो जाएगा sum of absolute values of deviation from A upon number of observations and इसे हम मैथमेटिकली कुछ इस प्रकार भी लिख सकते हैं। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि जो ए है वह सेंट्रल वैल्यू है, तो जो Mean Deviation है वह किसी भी सेंट्रल टेंडेंसी के मेजर से भी ऑब्टेन किया जा सकता है। यानी कि जो सेंट्रल वैल्यू ए है उसकी जगह हम मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी यानी कि मीन या मीडियन भी यूज कर सकते हैं। दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जो ए है वह कोई भी सेंट्रल वैल्यू हो सकती है। एंड जनरली हम mean deviation about mean find करते हैं या फिर mean deviation about median find करते हैं। यदि हम mean deviation about mean find करेंगे तो उसका यह फॉर्मूला हो जाएगा, जिसमें कि हम Mean Deviation about मीन को M D of X bar से रिप्रेजेंट करते हैं, जहां एक्स बार गिवन डेटा का मीन होगा। एंड यदि हम mean deviation about median find करते हैं तो उसका फॉर्मूला यह होगा, जहां आप देख सकते हो कि जो कैपिटल एम है वह मीडियन को रिप्रेजेंट करता है। आप सभी को ये दोनों ही फॉर्मूले डायरेक्ट ही याद रखने हैं, इन पर बेस्ड हम आगे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।